नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको 12 ऐसे पोदे दिखा रहा हूँ, जिनको आप एक बार अपने गार्डन में आड़ कर लेते हैं, तो यह आपके गार्डन में हमेश्य बने रहते हैं, कई सालों तक यह पोदे आपके गार्डन में बने रहेंगे, इनको बार बार लगाने की आवशकता नहीं पड़ेगी, पहले नंबर पर है ये मेरी गोल्ड, मेरी गोल्ड का पोधा लगाना बहुत आसान होता है, एक बार जब हम ये पोधा लगा लेते हैं, तो इसके बीज अपने आप यूगते रहते हैं, और ये हमारे गार्डन में एक पर्मानेंट प्लांट बन जाता है, गर्मी का मोसम हो, चाहे सर्दी हो, दोनों ही मोसम में इसमें फ्लोरिंग भी होती है, और इसकी ग्रोथ भी होती रहती है, अब बरसात के मोसम में यदि आपको इस पोधे की कटिंग मिल जाती है, कितना आसान होता है मेरी गोल्ड के इन पोदों में बहुत ही खुश्बुदार फूल खिलते हैं और इनके पत्तों में भी खुश्बुँ आती है दूसरे नमबर पर है गोम फ्रेना गोम फ्रेना की भी कटिंग लगाई जा सकती है और इसके बीज भी गुरो कर सकते हैं ये भी एक ऐसा ही पोदा है यदि आप इसको एक बार अपने गार्डन में आड़ कर लोगे तो ये पोदा भी आपके गार्डन में हमेशा उगता रहेगा दो तिन कलर्स में इनके फूल होते हैं और इन पोदों की ड्वार्फ वेराइटी भी होती है और लोंग वेराइटी भी होती है दोनों इस वेराइटी में इनमें बहुत ही सुन्दर फूल खिलते हैं एक सीजन में जब हम इनको लगा लेते हैं तो अगले सीजन में ये अपने आप यूग जाते हैं गोम फ्रैना की ये पोदे बिल्कुल भी केर नहीं मांगते हैं एक बार जब आप इनको अपने गार्डन में आड़ कर लोगे तो फिर ये अपने आप युगते रहेंगे आप इन पोदो के बीज भी स्टोर कर सकते हैं यदि इनके बीज नई स्टोर करते हैं, तो भी ये बीज नीचे गिरते रहते हैं, और अपने आप यूगते रहते हैं, इन पोदो को डारेक्ट शनलाइट वाली लोकेशन में लगाया जाता है, इस लिष्ट में तीसरे नमबर पर है अपराजिता, अपराजिता की बेल देख पुषपी के नाम से जानते हैं, और जब इसके फूल पक जाते हैं, तो इनमें मटर की जैसी फली बनती है, और उनमें बीज बनते हैं, और जब ये बीज सूख जाते हैं, तो ये नीचे अपने आप इगिर जाते हैं, और इनके नए-ने पोदे त्यार होते रहते हैं, इस लिस्ट में next जो प्लांट है उसका नाम है ऐलो वीरा ये देखिए दोस्तों कितना healthy पोदा है नीचे जमीन में लगाने पर इसके पत्तों का diameter भी बढ़ जाता है और इनके पत्तों की लंबाई भी बढ़ जाती है आप देख सकते हैं इसके पत्ते कितने बड़े size के हैं और इ इसके एक पोदे के side से कई पोदे अपने आप ही निकल आते हैं एलो वीरा के पोदे को तो हर घर में लगाया जाता है यदि आपके पास नीचे जमीन में जगे नहीं है तो आप इसको गमले में भी लगा सकते हैं किसी भी छोटे से छोटे size के container में आप इसको लगा इस पोदे की बहुत ही अच्छी ग्रोथ हो जाएगी इस पोदे को आप indoor outdoor कहीं भी रख सकते हैं और ये एक hardy plant होता है ये देखिए इस परकारिश के छोटे छोटे पोदे अपने आप उगते रहते हैं अब मैं एलो वीरा के और पोदे दिखाता हूँ ये देखिए दोस्त इस परकार आप एक पोदा लगा लेते हैं तो एक पोदे के साइड से अपने आप इन नए नए पोदे उगते रहेंगे इन पोदो को नर्सरी से लाने के आव सकता नहीं होती है एक बार जब आप इन पोदो को लगा लोगे तो ये अपने आप ही फैलते रहेंगे इस लिस् में बहुत ही अच्छी ग्रोथ हो जाती है और ये बहुत अधिक फैल जाती है इसकी नई नई ब्रांचीज निकलती रहती हैं हैंगिंग बास्केट में लगाने के लिए ये एक बेस्ट प्लांट होता है मेरे पास इसकी छोटी सी कटिंग थी मैंने इसको नीचे जमीन में जितने हैंगिंग बास्केट बना सकते हैं ये भी एक पर्मानेंट प्लांट है सर्दी के मोसम में इसके पत्ते सूखने लगते हैं मगर इसकी अच्छी केर की जाए तो इस पोदे को बचाया जा सकता है इस परकार ये एक ऐसा पोदा है जो एक बार लगाने पर हमेशे आप स्नेक प्लांट मैंने अपनी पिछली वीडियो में इन पोदो को दिखाया है और ये जो पोदे हैं इनको मैंने केवल दो पोदो से तियार किया है एक गार्डन से मैं दो पोदे लेके आया था और देखिए दोस्तों दो पोदो से इनके कितने पोदे बन गए हैं इन पोदो को अपने garden में लगा लिया जाता है तो ये कभी भी नई मरते हैं ये बहुत ही hardy plants होते हैं गर्मी, सर्दी, indoor, outdoor कहीं भी आप इनको रखिए ये अच्छी ग्रोध करते रहते हैं ये पोदे केवल over watering की वज़े से सूखते हैं इसलिए आप इन पोदों को अपने garden में जरूर एड़ कीजिए इस लिस्ट में नेक्ट जो plant है उसका नाम है तुलसी, तुलसी हर गर के आंगन में लगाया जाता है और इसे एक सुब पोदा माना जाता है ये देखिए दोस्तों बरसाप के सीजन में इस पोदे की अच्छी ग्रोथ हो जाती है और इसके छोटे-छोटे पोदे अपने आप यूगते रहते हैं मेरे garden में भी इनके छोटे-छोटे पोदे उगे वे हैं, ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ ये सभी पोदे, healthy पोदे हैं और यदि इनकी अच्छी केर की जाए तो ये एक बड़े पोदे का रूप ले लेंगे मैंने अपने garden में लगे वे तुलसी के पोदो की कभी भी केर नहीं की मैं केवल गर्मी के मोसम में इन पोदो में पानी डालता हूँ इसके अलावा मैं इन पोदो को time भी नहीं दे पाता हूँ और ये देखे दोस्तों अपने आप ये अच्छी ग्रोध कर रहे हैं मैं जून की तेज दूप और गर्मी में इन पोदो को बचाने के लिए तुलसी के पोदे में watering का विशेश द्यान रखना पड़ता है कहां उग गया है मैं इनके कुछ और पोदे आपको दिखाता हूँ ये देखिए दोस्तों कितने पोदे उग गये हैं यहाँ भी देखिए जहाँ इनके बीज बिखर जाते हैं वहीं ये पोदे उग जाते हैं एक साफ सुत्रे गमले में लगा कर इस पोदे की पूजा की जाती है मगर बर्षात के सीजन में ये पोदा कहीं भी उग जाता है जहां साफ सफाई नहीं है वहां भी ये पोदा बहुत अच्छी ग्रोथ कर लेता है ये देखिए दोस्तो इस लिस्ट में आठवे नंबर पर है गिलाडिया देखिए दोस्तो गिलाडिया में कितनी सुंदर फ्लोरिंग हो रही है बर्षात के सीजन में ये फूल बहुत ही चमकदार दिखाई देते हैं क्योंकि इन फूलों की दूल मिट्टी बारिश के पाने से साफ हो जाती है और ये बहुत ही अच्छी फ्लोरिंग करते है पिछले साल मैंने इन पोदों को अपने गार्डन में एड़ किया है मैं इनके बीज लेके आया था और बीज से मैंने इनके पोदे बनाए थे अब देखिए दोस्तों ये कितने पोदे बन गए हैं ये पोदे अपने आप यूगते रहते हैं जब इनके फूल सुकर मुर्जा जाते हैं तो नीचे जमीन में गिर जाते हैं और इनके नए-ने पोदे अपने आप ये बन जाते हैं इस परकार इन पोदों का multiplication होता रहता है एक बार जब आप इन पोदों को लगा लोगे तो ये आपके गार्डन से कभी भी नहीं जाएंगे और ये एक पर्मानेंट फ्लोरिंग प्लांट है गर्मी सर्दी हर मोसम में इसकी बहुत ही अच्छी फ्लोरिंग होती रहती है इस पोदे में हर मोसम में फ्लोरिंग होती रहती है अब बरसात के सीजन में तो इसके फूल बहुत ही चमकदार दिखाई देते हैं ये देखिए दोस्तो कितने सुन्दर फूल खिलेवे हैं यदि आप इन पोदों को अपने गार्डन में अड़ करना चाहते हैं तो केवल एक बात का ध्यान रखें आप इन पोदों को ऐसी जगे लगाई हैं जहां अधिक से अधिक सनलाइट इन पोदों को मिलती रहे जब इनके फूल नीचे गिर जाएंगे तो इस परकार इनके नए नए पोदे उग जाएंगे ये देखिए दोस्तो एक फूल से कितने पोदे बन गए हैं इस परकार इनके सूखे बीजों से इनके छोटे छोटे पोदे अपने आप बनते रहते हैं ये देखिए इस लिस्ट में नेक्ट जो प्लांट है उसका नाम है अगेव अगेव भी एक ऐसा ही पोदा होता है एक बार जब हम इसको लगा लेते हैं तो इसके भी छोटे छोटे बेबी प्लांट से अलोविरा की तरह साइड से निकलते रहते हैं इस परकार एक पोदे से इसके भी बहुत सारे पोदे बन जाते हैं अगेव के पोदों के हाइट तीन से चार फिट तक बढ़ जाती है और इनका डायमीटर भी तीन से चार फिट तक हो जाता है इसलिए आप इन पोदों को दूर दूर लगाएं मैंने इनके छोटे छोटे पोदे लगा दिये थे अब मैं इनको दूर दूर लगाने वाला हूँ यदि इस पोदे को गमले में लगाया जाए तो ये पोदा बहुत ही सुन्दर दिखाई देता है ये पोदा एक कमल के फूल की तरह दिखाई देता है इसलिए इस पोदे को कमल कैक्टेस के नाम से भी जाना जाता है अगेव के प्लांट को कैक्टस इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये एक हार्डी प्लांट होता है इसको जितना कम पानी दिया जाए उतनी इसकी अच्छी ग्रोथ होती है और रेगिस्तान वाले इलाकों में इस पोदे की बहुत ही अच्छी ग्रोथ होती है एक बार इस पोधे को अपने गारडन में एड कर लीजिए उसके बाद इसके अपने आप इंए नए नए पोधे बनते रहेंगे इस list में next जो plant है उसका नाम है कड़ी पत्त, कड़ी पत्त का पोदा हर गर में लगाया जाता है क्योंकि इसके पत्त खाये जाते हैं एक बार जब हम ये पोदा लगा लेते हैं तो ये पोदा हमारे garden में permanent बन जाता है और जब ये पोधा बड़ा हो जाता है तो इसके बीज बनने सुरू हो जाते हैं जब इसके बीज पक जाते हैं तो नीचे गिरकर इनके नए नए पोधे बनते रहते हैं इस परकार एक ही पोधे से बहुत सारे पोधे भी बन जाते हैं यदि आप इसके छोटे-छोटे पोदे नहीं उगा पाते हैं तो आप इस पोदे की अब बर्शात के सीजन में कटिंग भी लगा सकते हैं इस पोदे की भी अधिक देखवाल नहीं करनी पड़ती इस पोदे के लिए केवल एक बात का इद्यान दखना होता है यदि आप इस पोदे को अपने गार्डन में अड़ करना चाते हैं तो आप इसको ऐसी जगे लगए जहां आधिक से अधिक सनलाइट इस पोदे को मिलती रहे जितने अधिक सनलाइट इस पोदे को मिलेगी उतनी इसकी अच्छी ग्रोथ होगी इस लिस्ट में नेक्ट जो प्लांट है उसका नाम है सफेद आख सफेद आख का पोधा भी एक सूप पोधा माना जाता है जिसे हर गर में लगाया जाता है यदि हम इस पोधे को अपने गार्डन में एड कर लेते हैं तो इसके एक पोदे से बहुत सारे पोदे बन जाते हैं, क्योंकि इसके बीज नीचे विखर कर नए-नए पोदे बनाते रहते हैं, ये पोदा भी पर्मानेंट होता है, बर्शात के सिजन में इसके नए-नए पोदे उगते रहते हैं, इस पोदे के नीचे इतने पोदे उग ज अब मैं आपको इसके छोटे पोदे दिखाता हूँ, इस पोदे के आज पास छोटे-छोटे पोदे उग जाते हैं, मेरे गार्डन में भी कई पोदे उगे हैं, ये देखिए दोस्तो कितना हेल्दी पोदा उगा हुआ है, इस लिस्ट में जो लास्ट प्लांट है, उसका नाम है, ओरिगेनम मैजोराना, जिसको हम मरवा प्लांट के नाम से भी जानते हैं, ये भी एक हर्बल प्लांट होता है, ये देखिए दोस्तो कितना हेल्दी प्लांट है, मैं इस पोदे की बिलकुल भी केर नहीं करता हूँ, और ये पोदा गर्मी सर्दी हर मोसम में बहुत अच कर लोगे, तो इनको बार-बार लगाने की आउसकता नहीं पड़ेगी, हमेशा ये पोदे आपके गार्डन में बने रहेंगे, यदि आपको इस चैनल की वीडियो अच्छी लगती हैं, तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो में लाश्ट तक बन नेवाद, थैंक यू